उपचुनाव के परिणाम देखते हुए अखलेश ने मायवती के साथ मिलकर बड़े जोश के साथ महागडबंदन का खाका तैयार किया मायवती को ज्यादा सीट दी और खुद कम पर लड़ गए लेकिन तस्वीर ये कहती है कि इस पॉर्मूले के बावजूद अखलेश को फाइदा कम नुकसान ज्यादा होगा हालात तो ये बन गए हैं कि अखलेश यादव खुद आजमगड की सीट बचाने में नाकाम दिख रहे हैं और उनके मुकाबले खड़े बीजेपी के निरहुआ जीत दर्च कर सकते हैं एक्जीट पोल बताते हैं कि यूपी में महागडबंदन को मुश्किल से 15 सीट मिलने वाली है उपर से अखलेश की मुसीबत ये कि इन 15 सीटों में मायवती के प्रत्याशी ज्यादा होंगे और उनके कम मतलब मायवती ने अखलेश को कंदा बना कर अपना निशाना तो लगा दिया लेकिन अखलेश बुरी तरह से चुनाओं में मात खाते खाते दिखते हैं एकजिट पोल के हिसाब से अखलेश को यूपी में कॉंग्रेस से कुछ ज्यादा सीट ही मिलने के आसार है अगर ऐसे नतीजे आएंगे तो जाहिर सी बात है ये कड़बंदन 23 माई की शाम से ज्यादा नहीं टिक पाएगा अखलेश यादव ने एक बार फिर ये साबित कर दिया कि वो राजनीत में नौ सिखिया हैं और मायवती बेहत शातिर क्योंकि मायवती ने खुद तो चुनाओं लडने से किनारा करी लिया था और खुद को प्रदानमंत्री प्रोजक्ट कर अपने कथित दलित वोट को भी बचा लिया था मोदी लेहर के बावजूत 2014 में अखलेश यादव की पाटी 5 सीट जीत गई थी और मायवती 0 पर सिमट गई थी लेकिन 2019 में मायवती आगे निकल जाएंगी और उनके बबुआ पीछे रह जाएंगे Bureau Report, News of India